हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है Mrinal Ghosh और इस वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको दिखाएंगे कैसे हम बहुत ही आसान तरीके से सिर्फ PAN Number डाल के किसी का भी GST number पता कर सकते, उसके साथ साथ gst का पूरा डिटेल्स पता कर सकते, उसके साथ साथ फाइलिंग टेबल यानी कब कब रिटर्न फाइल किया है वो भी हम इधर से पता कर सकते। वो कैसे करते हैं वही आज हम इस वीडियो में दिखाएंगे, तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमको कोई भी एक ब्राउज़र से गूगल पे जाना पड़ेगा। गूगल पे चला जाएंगे तो नीचे हमको सर्च बार दिखेगा, वही सर्च बार में जाके हमको लिखना पड़ेगा gst। gst लिख के सर्च करने से इधर पहला वाला जो लिंक इधर आ जाएगा www.gst.gov.in, वही लिंक पे क्लिक करना पड़ेगा। वही लिंक पे क्लिक कर देंगे तो gst का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा, या फिर हम चाहे तो डायरेक्ट एड्रेस बार में जाके gst.gov.in लिख के भी gst portal ओपन कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इधर जो पहला वाला लिंक दिख रहा है gst.gov.in, वही लिंक पे क्लिक कर देंगे। वही लिंक पे क्लिक कर देंगे तो gst का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। तो देखिए इधर gst का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गया। तो इधर हमको ऊपर में बहुत सारे ऑप्शन दिखेगा, जिधर हमको एक ऑप्शन मिल जाएगा सर्च टैक्स पेयर। तो देखिए इधर बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, इधर मिडिल में हमको एक ऑप्शन दिखेगा सर्च टैक्स पेयर। वही सर्च टैक्स पेयर ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो सर्च टैक्स पेयर के अंदर हमको बहुत सारे ऑप्शन दिखेगा, जिधर हमको एक ऑप्शन मिल जाएगा सर्च बाय pan. वही सर्च बाय pan ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। सर्च बाय pan ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो एक नया पेज इधर ओपन हो जाएगा। तो देखिए इधर एक पेज ओपन हो गया जिधर मेरे को सर्च टैक्स पेयर दिख रहा है। तो इधर हमको सबसे पहले परमानेंट अकाउंट नंबर यानी PAN Number डालना पड़ेगा। डालने के बाद सर्च ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो इधर हम PAN Number डाल देंगे। तो देखिए इधर हम PAN Number डाल दिया। PAN Number डालने के बाद नीचे हमको कैप्चा डालने का जगह दिखेगा। तो नीचे जो कैप्चा दिख रहा है वही कैप्चा हमको इधर डालना पड़ेगा। कैप्चा डालने के बाद सर्च ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो इधर हम क्या करेंगे, कैप्चा डाल देंगे। तो देखिए इधर हम दोनों ही फिलअप कर दिया। दोनों फिलअप करने के बाद नीचे हमको सर्च ऑप्शन दिखेगा, वही सर्च ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। सर्च ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो नीचे मेरे को सर्च रिजल्ट दिख रहा है, जिधर हमको GST number दिख रहा है। तो देखिए नीचे मेरे को GST number दिख रहा है, उसके राइट साइड में gst स्टेटस दिख रहा है, एक्टिव दिख रहा है, उसके राइट साइड में स्टेट दिख रहा है। अभी हमको GST number पे क्लिक करना पड़ेगा। GST number पे क्लिक कर देंगे तो gst का पूरा डिटेल्स हम देख पाएंगे। तो हम क्या करेंगे, GST number पे क्लिक कर देंगे। GST number पे क्लिक कर देंगे तो ऐसा एक पेज आ जाएगा जिधर ऊपर में GST number दिखेगा और नीचे हमको कैप्चा डालना पड़ेगा। नीचे जो कैप्चा दिख रहा है वही कैप्चा हमको इधर डालना पड़ेगा। कैप्चा डालने के बाद सर्च ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, इधर कैप्चा डाल देंगे। तो देखिए इधर हम पूरा फिलअप कर दिया। पूरा फिलअप करने के बाद सर्च ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो gst का पूरा डिटेल्स हमको दिखेगा। तो देखिए इधर नीचे हमको gst का पूरा डिटेल्स दिख रहा है। इधर सबसे पहले हमको लीगल नेम ऑफ बिजनेस दिखेगा। लीगल नेम ऑफ बिजनेस देखने के बाद हमको ट्रेड नेम दिखेगा। ट्रेड नेम देखने के बाद इफेक्टिव डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन हमको मिल जाएगा। उसके नीचे हमको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बिजनेस दिखेगा। उसके राइट साइड में gst स्टेटस दिखेगा।
उसके राइट साइड में टैक्स पेयर टाइप दिखेगा। उसके नीचे मेरे को एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस दिखेगा, जिधर हमको जुरिडिक्शन, कमिश्नरेट, सर्कल चार्ज ये सब दिखेगा। उसके राइट साइड में आधार ऑफिस दिखेगा, जिधर भी हमको जुरिडिक्शन, कमिश्नरेट, डिवीजन रेंज ये सब दिखेगा। उसके राइट साइड में प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस यानी बिजनेस का जो एड्रेस होता है वो हमको दिखेगा। नीचे हमको दिखेगा आधार ऑथेंटिकेटेड हुआ है क्या नहीं, उसके राइट साइड में ई के वाई सी वेरीफाइड हुआ है क्या नहीं, उसके राइट साइड में एडिशनल ट्रेड नेम व्यू जो ऑप्शन दिख रहा है उधर क्लिक करके हम ये सब देख सकते हैं। अभी नीचे आ जाएंगे तो इधर हमको एक ऑप्शन मिल जाएगा nature of core business activity, यानी कोर बिजनेस एक्टिविटी का नेचर क्या है वो हमको इधर मिल जाएगा। अभी नीचे आ जाएंगे तो इधर हमको और एक ऑप्शन मिल जाएगा नेचर ऑफ बिजनेस एक्टिविटी, यानी बिजनेस एक्टिविटी का नेचर क्या है वो भी हमको इधर से मिल जाएगा। नीचे आ जाएंगे तो इधर हमको दिखेगा dealing in goods and services, कौन सा गुड्स एंड सर्विसेज में डीलिंग होता है वो भी हमको नीचे मिल जाएगा, जिधर हमको एच एस एन कोड मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन भी मिल जाएगा। तो इधर से हम गुड्स एंड सर्विसेज देख पाएंगे जो जो गुड्स एंड सर्विसेज में डील होता है। अभी नीचे आ जाएंगे तो इधर हमको और एक ऑप्शन मिल जाएगा show filing table. Show filing table option पे क्लिक करके हम gst फाइलिंग का टेबल देख पाएंगे, यानी कब कब gst रिटर्न फाइल हुआ है उसका सारे डिटेल्स हमको मिल जाता है। तो हम क्या करेंगे, शो फाइलिंग टेबल ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए इधर पहला वाला जो ऑप्शन दिख रहा है इधर हमको दिख रहा है filing details of GST R three B. G S T R three B कब कब फाइल हुआ है सारे डिटेल्स हमको मिल जाता है। उसके राइट साइड में filing details of G S T R one और I F F यानी जी एस टी आर वन का फाइलिंग डिटेल्स हमको मिल जाता है। नीचे हमको मिल जाता है जी एस टी आर नाइन का फाइलिंग डिटेल्स। तो इधर से हम gst फाइलिंग का पूरा डिटेल्स देख सकते हैं। तो ऐसे ही हम बहुत ही आसान तरीके से सिर्फ PAN Number डाल के gst का पूरा डिटेल्स पता कर सकते हैं। उसके साथ साथ GST number, filing table ये सारे डिटेल्स हम देख सकते हैं। आई होप मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना और बहुत सारे शेयर करना और मेरे को कमेंट करके बताना कि कैसा लगा। और मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे कोई नया वीडियो के साथ। जय हिंद।